हेलो टू ऑल, सभी को welcome, बहुत बहुत स्वागत। आशा करती हूँ कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत बेहतर होंगे। आज हम लोग यहाँ एक टॉपिक लेकर के आए हैं। टॉपिक चूँकि आपको पता है कि मैंने इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का सीरीज़ स्टार्ट किया था और उसी सीरीज़ के अंतर्गत जो मैं यहाँ पर आपके सामने जो टॉपिक आपके सामने मैं लेकर के आई हूँ, that is कि ये टॉपिक उसी के आगे की क्या है कड़ी है। तो उसके पहले एक बार देख लीजिएगा यहाँ पर। आइए यहाँ बात करेंगे आज हम लोग विश्व बैंक समूह और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। लास्ट क्लास में जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है मैंने आसियान के बारे में आप लोगों से बताया था, आसियान के बारे में बात की थी कि what is ASEAN, ASEAN क्या है और आसियान का क्या इंपॉर्टेंस है, इसके बारे में बात की थी। आज बात करेंगे कि वर्ल्ड बैंक, विश्व बैंक के बारे में अगर बात किया जाए यहाँ पर, वन सेकेंड, हाँ जी, इसके बारे में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ क्या देख सकते हैं, world bank क्या है, ठीक है ना, वर्ल्ड बैंक, ठीक है, और इंटरनेशनल जो है IMF, इंटरनेशनल मुद्रा कोष IMF, ठीक है जी। हम लोग इसके बारे में क्या करेंगे, यहाँ पर आपसे बातचीत करेंगे कि ये क्या है, ठीक है। विश्व बैंक समूह और IMF, सबसे पहली बात तो ये है कि इसके बीच के अंतर को समझना ज़रूरी है कि क्या है विश्व बैंक और IMF क्या है। तो थोड़े से इन डिटेल चलते हैं हम लोग, इसके थोड़े इतिहास में चलते हैं कि भाई क्या है, कैसे ये इस्टेब्लिश्ड हुआ और क्या इसका रोल है, इसके बारे में हम लोग देखेंगे। जैसे अगर मैं बात करूं यहाँ पे कि 1944 में ब्रेटन वुड्स सम्मेलन, यानी एक सम्मेलन, एक एक कन्वेंशन हो रहा है जो कि ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के नाम से जाना गया। इन जगह पे हम लोग क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर दोनों संस्थानों की एक पूरक मिशन है, ठीक है ना। विश्व बैंक समूह जो है ये विकासशील देशों के साथ गरीबी कम करने और साझा समृद्धि बढ़ाने के लिए काम करता है। मतलब ये हुआ कि वो कंट्रीज़ जो अंडर डेवलप हैं, यानी डेवलप कंट्रीज़ की श्रेणी में नहीं है, उनके लिए ये कार्य करता है। वहाँ पर समृद्धि, साझा समृद्धि उसे बढ़ाने के लिए इसमें क्या होता है, यहाँ पर काम किया जाता है। वहीं हम IMF के बारे में बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक प्रणाली को स्थिर करने और दुनिया की मुद्राओं की निगरानी के रूप में कार्य करता है। इंटरनेशनल जो है यहाँ पर मौद्रिक प्रणाली के बारे में या IMF के बारे में इसको समझ लेना ज़रूरी है। अब देखिएगा यहाँ पर कि भाई विश्व बैंक और IMF जो है ये इसके बारे में अगर बात किया जाए तो ये सरकारों को वित्त पोषण, नीति सलाह और तकनीकी सहायता प्रदान करता है। विकासशील देशों में निजी क्षेत्र को मजबूत करने पे भी ध्यान केंद्रित करता है। मतलब ये हुआ कि एक तरफ हम क्या देख रहे हैं तो एक तरफ विश्व बैंक और IMF दोनों की भूमिका समझ में आपको जहाँ तक आई होगी कि मोस्ट ऑफ अंडर प्रिविलेज्ड या फिर कह लीजिए जो अंडर डेवलप्ड जो कंट्री है उनको कैसे आगे बढ़ाना है, उनके डेवलपमेंट में कैसे ये इम्पॉर्टेंट रोल निभा सकता है, इस कंटेक्स्ट में इसे हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं। जबकि यहाँ पर बात किया जाए, जब हम लोग बात करते हैं वर्ल्ड बैंक के बारे में, तो ये क्या है, आपको वित्त पोषण, नीति सलाह और तकनीकी सहायता ये क्या करता है, आपको देता है, ठीक है ना।
अब जैसे कुछ चीज़ें यहाँ भी देख लीजिएगा, IMF जो है ये विश्व स्तर पर सदस्य देशों में अर्थव्यवस्था पर नज़र रखता है। मतलब ये हुआ कि जो भी कंट्रीज़ IMF के सदस्य हैं या उसके मेंबर्स हैं, तो स्पेशली ये क्या करता है, IMF उन पे क्या करता है, नज़र रखता है कि क्या कंडीशन है ना, जो भी सदस्य देश हैं इनकी इकोनॉमी किस प्रकार से क्या है चल रही है, ठीक है। भुगतान संतुलन यानी कि जो भी पेमेंट वगैरह ये सारी चीज़ों में जो भी प्रॉब्लम्स या जो भी हर्डल्स आते हैं इसको ये मतलब इसे इन कठिनाइयों के वाले देशों को उधार देता है, बोरो मतलब इसको क्या करता है, ये लोन देता है और सदस्यों को व्यवहारिक सहायता देता है। विश्व बैंक समूह में शामिल होने योग्य के लिए देशों को पहले IMF में शामिल होना ज़रूरी है। मीन्स ये हुआ कि अगर आप चाहते हैं कि वर्ल्ड बैंक में हम एंट्री करें तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको मेंबर होना होगा किसका, IMF का, ठीक है जी। हाँ, आज प्रत्येक संस्थान में अगर देखा जाए तो इससे भी ज़्यादा यानी क्या हो चुके हैं सदस्य वन एट नाइन से भी ज़्यादा हो चुके हैं। आइए हम लोग बात करते हैं अब इसको इंडिविजुअली मैं आपको थोड़ा समझाऊं कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा, एक तो ये मैंने कंबाइन ली, जब आपको जब आप कोई टॉपिक पढ़ते हैं तो आप बार बार एक साथ दोनों के नाम पढ़ते हैं कि ये विश्व बैंक है, ये अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष है, एक साथ नाम आता है तो कन्फ्यूज़न भी ज़्यादा होता है कि क्या है। तो यहाँ हम क्या देखेंगे कि IMF इंटरनेशनल जो है, यहाँ पर देख सकते हैं international monetary fund संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा यानी यूएसए ने के द्वारा प्रस्तावित एक वाइट प्लान आता है, वाइट प्लान। तो ब्रिटेन द्वारा प्रस्तावित कीन्स योजना पर, जो अभी मैंने बताया था कि 1944 में अप्रॉक्सीमेटली 44 देश इसमें रिप्रेजेंट हुए थे और इन प्रतिनिधियों ने कहाँ पर ब्रेटन वुड्स अधिवेशन में सबने विचार विमर्श किया और इस सम्मेलन में IMF international monetary fund और अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण जो है विश्व विकास बैंक के गठन पर सहमति बनी। यानी यहीं पर आप क्या देख रहे हैं कि IMF और वर्ल्ड जो है यहाँ पर हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पे कि International Bank for Reconstruction and Development IBRD और international monetary fund, इस पर सहमति यहाँ पर बन गई थी कब, 1944 में, ठीक है जी। तो ये आपको ध्यान रखना है कि इसकी अगर भूमिका अगर हम लोग देखें तो ये इस समय ही इसकी भूमिका क्या हो चुकी थी, तैयार हो चुकी थी, ठीक है। अब जो IMF का जो समझौता, जो प्रारूप तैयार हुआ वो 27 दिसंबर 1945 को लागू हुआ, लेकिन वास्तविक रूप से ये 1 मार्च 1947 से कार्य करना प्रारंभ कर रहा है, ठीक है। यह संयुक्त राष्ट्र का क्या है, विशिष्ट अभिकरण बना और इसका मुख्यालय कहाँ पर है, Washington DC. Washington DC is the capital of USA. USA की क्या है, ये राजधानी है और इसके क्षेत्रीय कार्यालय पेरिस और जेनेवा में है, यानी कि जो इसका रीजनल सेंटर है वो कहाँ पर है, वो है पेरिस में और जेनेवा में इसका क्या है, क्षेत्रीय कार्यालय है। अगर सदस्यों की संख्या आप देखेंगे तो हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर, और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग स्थायी वैश्विक मौद्रिक ढांचे को बढ़ावा देने के लिए स्थापित IMF एक प्रधान अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक संस्था है। भारत IMF का संस्थापक सदस्य है, यानी कि जो फाउंडर जो मेंबर्स हैं उनमें से आता है क्या यहाँ पर भारत, ठीक है ना। चलिए।
अब बात किया जाए कि जब से ये स्थापित हुआ है क्या इसमें कोई बदलाव हुआ है, तो बिल्कुल भी नहीं। हम लोग क्या देख रहे हैं कि जब से ये स्थापित हुआ है इसमें किसी प्रकार का कोई बदलाव नहीं हुआ है, जो इसका पैटर्न था उस पर ही चीज़ें चल रही हैं। जैसे कि इसका संचालन, इसकी निगरानी, ये ध्यान रखिएगा, इसका संचालन, इसकी निगरानी, वित्तीय सहायता, तकनीकी सहायता, ये सारी चीज़ें क्या है इसमें शामिल है। विश्व की बदलती अर्थव्यवस्था में इसके सदस्य देशों की बदलती आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए बदलाव ज़रूर किया गया है। क्योंकि यहाँ एक चीज़ समझिएगा कि ये जो पूरी संस्था जो काम कर रही है, जो ऑर्गेनाइजेशन काम कर रहा है, इसमें क्या है, इसमें ये है एक तरह से सहायता करना है ना। इसमें जो मेन मोटो अगर बोला जाए तो ये क्या है, सहायता करना, हेल्प करना, रीच आउट करना, पहुंचना और जो भी आवश्यकता है उसकी पूर्ति की जा सके, ठीक है। उद्देश्य के कंटेक्स्ट में अगर देखा जाए तो ये चीज़ें आपको माइंड में थोड़ा सा फिक्स कर लेना है कि what is the exactly जो एम है ऑफ ऑब्जेक्टिव है ऑफ इंटरनेशनल जो है, हम लोग क्या देख रहे हैं कि मुद्रा कोष इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का एम क्या है। तो इसके एम के कंटेक्स्ट में देखेंगे तो अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक सहयोग, इंटरनेशनल मॉनेटरी कोऑपरेशन को प्रोत्साहित करना, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का जो है संतुलित रूप से क्या करना, विकास करना, डेवलपमेंट करना और विनिमय दरों, it means कि एक्सचेंज दर में स्थिरता बनाए रखना, बहुपक्षीय जो भुगताने हैं मल्टीलैटरल पेमेंट्स की व्यवस्था करके विनियमन प्रतिबंधों को समाप्त करना अथवा कम करना। ये क्या है इनका यहाँ पर गोल है, ये यहाँ पर इनका क्या है, मोटो है। सदस्य देशों के प्रतिकूल हम लोग क्या देख रहे हैं, भुगतान संतुलन को अनुकूल बनाने के लिए जो है यहाँ पर आर्थिकी सहायता प्रदान करना और इंटरनेशनल अदायगी के संकट के समय असंतुलित की मात्रा की अवधि को कम करना। अगर ऐसा सिचुएशन आता है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि भाई आपको लगता है कि हम यहाँ पर भुगतान समय पर कर देंगे, लेकिन अगर किसी कारणवश भुगतान नहीं कर पाए तो ऐसे में क्या करेगा IMF, आपकी हेल्प करेगा, आपकी मदद करेगा। तो कहीं ना कहीं से जो चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी वो ये है कि आपको आर्थिक रूप से या जो एक सबसे बड़ा जो स्ट्रेस होता है कि भाई हम कैसे करेंगे इकोनॉमिकली जो चीज़ें हैं उसको कैसे हम ठीक ठाक करें, उसको कैसे हम बेहतर अवस्था में लाएं, उस कंडीशन में आप क्या देख सकते हैं यहाँ पर इस चीज़ों को आप समझ सकते हैं या इस चीज़ों को यहाँ पर IMF की भूमिका आपको यहाँ पर दिखाई दे सकती है। अब इसके संगठन और संरचना के बारे में अगर बात किया जाए कि ये कैसे काम करता है, how it works, तो अब जैसे अगर आप कभी मेंस भी लिख रहे हैं या मुख्य परीक्षा में बैठे हैं या आपको IMF के बारे में, तो एक ऐसा अपने माइंड में आपको खाका रखना होगा जिससे कि आपको पास एक स्ट्रक्चर हो IMF का कि हाँ ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है। ओके, अब जैसे इसके कंटेक्स्ट में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष नियंत्रण और प्रबंधन एक बोर्ड ऑफ गवर्नेंस में क्या है, निहित है। यहाँ पर प्रत्येक सदस्य जो है एक गवर्नर को नियुक्त करता है जिन्हें मिलाकर बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का क्या होता है, गठन होता है। तो basically this is the process, ये प्रोसेस है कि किस प्रकार से इसमें यहाँ पर जो है बोर्ड ऑफ गवर्नर्स कैसे इसमें जुड़ेंगे, कैसे इनका गठन होगा और इनके मनोनयन के साथ ही प्रत्येक देश एक वैकल्पिक गवर्नर को भी नियुक्त करता है जो मुख्य गवर्नर की अनुपस्थिति में मतदान कर सके। क्योंकि देखिए हमेशा क्या होता है कि जो भी मुख्य होते हैं या जो भी सर्वे सर्वा हैं, तो समहाउ अगर कोई इसी प्रकार की समस्या हुई तो उनके साथ एक पैरेलल भी रखा जाता है कि भाई अगर वो नहीं रहें और उनके एब्सेंस में क्या होगा कि वो उनके कार्य को क्या कर सकें, देख सकें। तो संगठन और संरचना में आप समझ गए होंगे कि IMF का कार्य किस प्रकार से यहाँ पर होता है, ठीक है ना, कि बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का क्या रोल है। तो बेसिकली यहाँ पर आप क्या देख पा रहे होंगे, बोर्ड ऑफ गवर्नर्स, ठीक है ना, बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का यहाँ पर क्या है, कंडीशन क्या है, ये चीज़ है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर कुछ बातें हैं जो आपको थोड़ा सा समझना है, जैसे प्रत्येक गवर्नर को कितने मताधिकार प्राप्त होंगे यह उस देश के प्राप्त कोटे के आधार पर निश्चित होता है। मतलब ये हुआ कि जितने भी देश इससे संलग्न हैं या इससे जुड़े हुए हैं, उनका क्या है, उनका अपना एक कोटा होता है, उनको कितने वोट देने का राइट मिलेगा, वो आगे कितना कार्य कर सकते हैं, मतलब क्या कैसे निर्धारित होगा, ये डिपेंड करता है कि उनको कितने अधिकार मिले हैं। तो ये उस पर क्या होता है, बेस होता है। प्रत्येक गवर्नर को 250 मत सदस्यता के साथ तथा उस देश को प्राप्त कोटे का प्रत्येक एक लाख स्पेशल ड्राइंग राइट्स जो है एसडीआरएस पर एक अतिरिक्त मत देने का अधिकार है। ये समझ लीजिएगा, ये बेसिकली क्या है, ये प्रोसेस है और इस प्रोसेस के तहत आपको पता चलेगा कि जो भी सदस्य देश इसके जो देश जो जो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स में है उनको किस प्रकार के राइट्स मिले हुए हैं और उनको क्या अधिकार यहाँ पर प्राप्त है, ठीक है। इन दोनों का योग्य ही सदस्य राष्ट्रों के मताधिकार को क्या करेगा, तय करेगा। मतलब ये हुआ कि जो उस देश को कोटा मिला हुआ है वो, और उसके साथ साथ हम क्या देख रहे हैं यहाँ पर, हाँ उसके साथ साथ हम क्या देख रहे हैं यहाँ पर कि जो कोटा है उस पर निश्चित होता है, और साथ साथ हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर कि एसडीआरएस पर जो है एक अतिरिक्त मत देने का अधिकार है, और इन दोनों को मिला करके ही इन देशों को जो है या जो भी सदस्य देश हैं उनको यहाँ पर राइट वो मत देने का अधिकार यहाँ पर मिलता है, ठीक है। अब यहाँ देखिएगा बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के बारे में अगर बोला जाए तो इसकी वार्षिक बैठक सामान्यतः सितंबर अक्टूबर में होती है। मतलब नॉर्मली अगर बोला जाए तो सितंबर अक्टूबर में इनका जो एनुअल मीटिंग होता है वो होता है। IMF यानी इंटरनेशनल मुद्रा कोष के कार्यों की समीक्षा होती है और भविष्य के लिए नीतियों का निर्धारण क्या है किया जाता है। एग्जीक्यूटिव बोर्ड में मुद्रा कोष का सबसे शक्तिशाली अंग है, इसमें वर्तमान में 21 सदस्य हैं। तो ये संरचना के आधार पर हम लोग देख रहे थे कि यहाँ पर क्या है। अब इसमें आप देखेंगे कि इसमें जो कोटा मिला हुआ है, अभी आपको मैंने क्या बताया कि यहाँ पर कोटा है, तो आप क्या देख सकते हैं कि भाई कोटा के अगर कंटेक्स्ट में देखा जाए तो सबसे ज़्यादा कोटा जो है किसे किसे प्राप्त है। यहाँ मैं आपको यहाँ पर अभी ये जो आंकड़ा अभी जो है यहाँ पर देखेंगे तो आंकड़ा क्या है, ये तो टाइम टू टाइम अगर आप देखेंगे क्या कि इसमें चीज़ें चेंज है, लेकिन हाँ पावरफुल में यूएस, जापान, चीन, जर्मनी और फ्रांस ये यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है ना।
हाँ, भारत के कंटेक्स्ट में बोला जाए तो भारत उन 44 देशों में से एक है जिन्होंने ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में भाग लिया था और ये IMF का क्या है, फाउंडर मेंबर है भारत। ये स्टार्टिंग में भी मैंने आपको बताया था, ठीक है ना। और सबसे सर्वाधिक अभ्यांश वाले पांच देशों होने के कारण संचालक मंडल का भी ये क्या है, स्थायी सदस्य है। किंतु 1970 के देशों में कोटा अधिक हो जाने के कारण संचालक मंडल से भारत की जो स्थायी सदस्यता थी वो समाप्त हुई, ठीक है। तो यहाँ आप देखेंगे यहाँ पर कि फिर धीरे धीरे क्या है, यहाँ पर कुछ चेंजेस भी हुए IMF के कंटेक्स्ट में, ठीक है। अब यहाँ आ जाइए अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक। तो थोड़ा इसे और भी समझेंगे यहाँ पे। ये जो है आईबीआरडी के बारे में अगर बोला जाए, वर्ल्ड बैंक ही है ये। यहाँ पर आप देखेंगे जो वर्ल्ड बैंक के नाम से जाना जाता है यहाँ पे। हाँ जी, तो आपने IMF देखा, अब थोड़ा आईबीआरडी के बारे में देखेंगे। वही चीज़ें हैं कि पुनर्निर्माण बैंक कहाँ हो रहा है, 1944 में इसकी क्या हो रही है, स्थापना हो रही है। जेनेवा में 27 देशों के मध्य क्या हुआ था, ब्रेटन वुड्स समझौता हुआ, जिसके तहत 1945 में हम क्या देख रहे हैं, स्थापना, और जेनेवा में 27 देशों के मध्य क्या हुआ, समझौता हुआ। तो सीधा सीधे हम देखेंगे यहाँ पे कि ये जो बैंक है ये कब से काम कर रहा है, ये जून 1946 से काम करना शुरू कर दिया। भारत इसका भी क्या है, संस्थापक सदस्य है। इसकी स्थापना युद्धकालीन यूरोपीय अर्थव्यवस्था के पुनर्निर्माण करने हेतु की गई थी, ठीक है। या अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की सह संस्था है, ये आपको ध्यान रखना है। IMF की ये क्या है, एक सह संस्था है। आप अगर टाइम पीरियड देखेंगे ना, 1944-45, ये वो समय है जब इस समय विश्व में क्या हुआ था, सेकेंड वर्ल्ड वॉर छिड़ा हुआ था। 1945 में वर्ल्ड वॉर समाप्त होता है, लेकिन कहीं ना कहीं से वर्ल्ड वॉर ने स्थिति को क्या किया, या आर्थिक रूप से क्या हुआ, स्थिति काफ़ी जो है डगमगाई थी, जिसके कारण हम क्या देख रहे हैं कि नई संस्थाओं का गठन या फिर इन सबको इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन बनाने पे काफ़ी ज़्यादा जोर दिया गया। जैसे आप देखेंगे कि विश्व युद्ध के बाद से इस बात को लेकर के बात उठने लगी कि भाई हमें क्या करना होगा, हमें अपने आप को मजबूत रखना होगा, क्योंकि इस प्रकार की कोई भी अटैक, आक्रमण वो देश को क्या करते हैं, कमज़ोर करते हैं, या फिर अगर आप युद्ध में इन्वॉल्व भी होते हैं तो भी आपका क्या है, आर्थिक रूप से आपकी क्षति होती है या हानि हो सकती है इस वजह से, ठीक है। इसका भी मुख्यालय कहाँ पर है, वॉशिंगटन डीसी में है, ओके। वर्तमान में इसके, यानी अभी इसमें आप क्या देखते हैं कि जो भी IMF के सदस्य होते हैं वो विश्व बैंक के भी क्या होते हैं, सदस्य होते हैं, ठीक है ना। हाँ, अब यहाँ एक कुछ बातें हैं जो मैं आपको यहाँ बता दूं कि वर्ल्ड बैंक और IMF को ब्रेटन वुड्स की जुड़वा संतानें कही जाती हैं, ठीक है ना। क्यों कही जाती हैं ये आपको समझ में आ ही गया, क्योंकि दोनों क्या है, एक दूसरे के पूरक हैं, दोनों एक दूसरे से क्या है यहाँ पर जुड़ी हुई हैं। यानी अगर जो IMF का सदस्य है वो वो क्या है, विश्व बैंक का भी सदस्य है। तो इस प्रकार से हम क्या देख रहे हैं कि ब्रेटन वुड्स की जुड़वा संतानें या ट्विंस बोला जाता है किसको, IMF और वर्ल्ड बैंक को कहा जाता है। अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक या विश्व बैंक के अध्यक्ष वर्तमान, ये उसमें ये उसकी बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पर। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है यहाँ पे कि आईबीआरडी जो है वही क्या है, आपका वर्ल्ड बैंक है, ठीक है ना।
जी। <clears throat> बाद में हम लोग जैसे वर्ल्ड बैंक के बारे में अगर बोला जाए यहाँ पे, हाँ जी, तो थोड़ा सा यहाँ पे एक चीज़ समझ लीजिएगा कि इसमें कौन कौन सी संस्थाएं शामिल हैं। अंतर्राष्ट्रीय यहाँ पर अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो ये तो वर्ल्ड बैंक ही हो गया, वित्त निगम हो गया, विकास संघ हो गया, निवेश गारंटी संस्था हो गई, और उसके साथ साथ निवेश विवादों को सुलझाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय केंद्र हो गए। ये सभी क्या है यहाँ पर वर्ल्ड बैंक में शामिल हैं, ठीक है जी। और इसके साथ ये क्या है यहाँ पर अब उद्देश्य पर आते हैं। जैसे आपने IMF के उद्देश्य देखे, वैसे ही आप देखेंगे क्या कि भाई जो विश्व बैंक है, जो वर्ल्ड बैंक है, इसके भी क्या है उद्देश्य हैं। जैसे सदस्य देशों के आर्थिक पुनर्निर्माण और विकास हेतु दीर्घकालीन पूंजी, लॉन्ग टर्म कैपिटल उपलब्ध कराना, जिसकी अवधि 15 से 20 वर्ष तक होती है, ठीक है। भुगतान संतुलन की साम्यता और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के संतुलित विकास हेतु दीर्घकालीन पूंजी विनियोग को प्रोत्साहित करना, ओके। और सदस्य राष्ट्रों में पूंजी निवेश को प्रोत्साहित कर, करने हेतु पूंजी की व्यवस्था करना। ये हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर, ये वर्ल्ड बैंक के उद्देश्य हैं जो आप देख सकते हैं। थोड़ा ध्यान से आप देखेंगे कि क्या है यहाँ पर, तो आपको लगेगा ऐसा कि आप पढ़ रहे हैं IMF के ही उद्देश्य पढ़ रहे हैं। जो IMF के उद्देश्य हैं आपको लगेगा कि वर्ल्ड बैंक का भी वही उद्देश्य आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है जी, है ना। तो कुछ वैसा ही यहाँ पर भी आपको दिखेगा कि जो भी आर्थिक पुनर्निर्माण यानी इकोनॉमिकली फिर क्या करना है, रिबिल्ड करना, है ना। उसके बाद हम जो भी इसके सदस्य देश हैं उनको इकोनॉमिकली मजबूत करना, स्ट्रॉन्ग करना, और उसके साथ साथ हम क्या देख रहे हैं यहाँ पर, हाँ, जिसकी अवधि 15 से 20 वर्ष तक होती है। तो अगर इस तरह की कोई समस्या आती है तो IMF, वर्ल्ड बैंक वो क्या कर रही है, आपको रिबिल्ड होने का पूरा मौका दे रही है। भुगतान संतुलन जो होता है, पेमेंट करना, तो वो अगर उसको लेकर के कोई प्रॉब्लम आ रही है तो उसमें क्या करना, उसको बैलेंस करना, ठीक है। और पूंजी निवेश के बारे में अगर देखा जाए तो उसको प्रोत्साहित करना और पूंजी की व्यवस्था भी करना। यहाँ पर यहाँ देखिएगा कि प्रोत्साहित मतलब मोटिवेट करना, और व्यवस्था मीन्स ये हो गया कि आपको बताना कि कैसे इसमें व्यवस्था की जा सकती है, ठीक है ना। हाँ, अब जैसे मान लीजिए कोई सदस्य देश है इसके, ठीक है, और इनको अगर किसी प्रोजेक्ट में अगर पैसे की आवश्यकता है, वित्त की आवश्यकता है और कोई बड़ा प्रोजेक्ट है, तो ऐसे में आप क्या देख सकते हैं, इनको जो है यहाँ पर लघु और वृहत यानी स्मॉल या फिर किसी बिग प्रोजेक्ट के लिए क्या किया जा सकता है, यहाँ पर ऋण दिया जा सकता है। युद्ध से पीड़ित देशों की अर्थव्यवस्था को शांतिकालीन अर्थव्यवस्था में परिवर्तित करने हेतु कार्यक्रमों को लागू करना। जैसे आ, किसी कंट्री के साथ अगर मान लीजिए कि इसमें से जो सदस्य देश है वो अगर किसी देश के साथ अगर मान लीजिए वॉर में इन्वॉल्व रहा है, युद्ध में इन्वॉल्व रहा है, एंगेज रहा है, तो वैसे कंडीशन में क्या होगा, आपको विश्व बैंक भी क्या करेगा, मदद करेगा और आपकी अर्थव्यवस्था को स्टेबल होने में <clears throat> स्टेबल होने में हर संभव प्रयास किया जाएगा कि आपकी अर्थव्यवस्था क्या हो, स्टेबल हो, ठीक है जी।
अब इनके संगठन और संरचना में अगर देखा जाए यहाँ पे, तो इस तरह से मैंने आपसे क्या कहा कि संगठन और संरचना आपने देखा, दोनों के कंटेस्ट में अगर देखा जाए यहाँ पे कि भाई क्या है, गवर्नर, बोर्ड ऑफ गवर्नर्स है जिसके थ्रू क्या हो रहा है यहाँ पर इनका शासन जो है वो चल रहा है, ठीक है ना। भारत और विश्व बैंक के संदर्भ में देखा जाए कि भारत विश्व बैंक का भी क्या है, संस्थापक सदस्यों में से एक है। जैसे आपने IMF के बारे में देखा, हाँ, प्रारंभ में भारत का अभ्यांश जो था वो 400 मिलियन डॉलर था और इसका नाम अधिकतम पूंजी वाले पांच देशों में शामिल था, ठीक है, जिससे भारत को विश्व बैंक में एक स्थायी कार्यकारी संचालक नियुक्त करने का अधिकार प्राप्त था, ठीक है ना। तो ये हम लोग क्या देख रहे हैं कि एक तरह से आप भी यहाँ पर जान रहे हैं कि अगर हम लोग भारत के कंटेक्स्ट में बोला जाए तो क्या है, उभरती हुई अर्थव्यवस्था या एक बहुत बड़ा मार्केट है भारत आज के समय पे, और भारत का मजबूती से इन संस्थाओं के साथ जुड़े रहना और इन संस्थाओं को इनके साथ बने रहना यहाँ पे क्या करता है, आपकी जो वित्तीय स्थिति है, जो आर्थिकी है, उसको और वो क्या करेगा, गति प्रदान करेगा, ठीक है ना। तो इस प्रकार से मैंने आपसे क्या कही, जो भी सदस्य देश है उसके कंटेक्स्ट में हम लोग क्या देखते हैं यहाँ पे अंतर। बस अगर आपसे पूछा जाए कि इन दोनों में अंतर क्या है, भाई दोनों के जब वर्किंग स्टाइल लगभग आपको एक जैसा दिख रहा है तो फिर अंतर क्या है, तो यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे कि विश्व बैंक द्वारा सदस्य देशों को संतुलित विकास हेतु दीर्घकालीन ऋण उपलब्ध कराया जाता है, जबकि IMF जो है ये सदस्य देशों के भुगतान शेष की प्रतिकूलता को अनुकूल बनाने के लिए अल्पकालीन ऋण उपलब्ध कराता है। क्योंकि जब लगता हो कि भाई सारी चीज़ें ऑलमोस्ट जब सेम ही हैं तो इसमें मेजर डिफरेंसेस क्या हैं, कुछ अंतर तो दिख नहीं रहा है, तो इसमें डिफरेंसेस क्या है। तो डिफरेंसेस में हम लोग क्या देख रहे हैं, डिफरेंसेस में मेन जो डिफरेंस है वो यही है यहाँ पर कि दोनों का जो ऋण देने का जो ड्यूरेशन है उसमें अंतर है, है ना। दोनों के ऋण देने में क्या है, यहाँ ड्यूरेशन में अंतर आपको दिखाई देगा कि विश्व बैंक जो है वो लॉन्ग टर्म के लिए आपको लोन देता है, IMF जो है वो शॉर्ट टर्म के लिए वो क्या करता है, आपको लोन देता है, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं जो महत्वपूर्ण है, जो आपको क्या करना है यहाँ पे ध्यान रखना है, ठीक है ना। अब इसको थोड़ा सा ये भी समझ लीजिएगा कि अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ, अब ये जो विकास परिषद है, इंटरनेशनल विकास परिषद, ये 24 सितंबर 1960 को इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ। अब आप सोचेंगे कि मैं इसके बारे में आपको क्यों बता रही हूँ, इसके पीछे का कारण यह है कि ये कानूनी और वित्तीय तौर से यह संस्था विश्व बैंक से तो अलग है, परंतु वास्तव में यह विश्व बैंक की एक सहयोगी संस्था है, यानी कहीं ना कहीं से विश्व बैंक को क्या कर रही होती है, हेल्प कर रही होती है। विश्व बैंक का अध्यक्ष ही इसका पदेन अध्यक्ष होता है, दैट्स वाई ये इसकी सहयोगी संख्या संस्था या इसकी कह लीजिए कि इसके पार्टनर के तौर पे कह लीजिए कि ये संस्था आपको दिखाई देगी। यह विश्व बैंक, यहाँ देखिएगा कि उदार ऋण देने वाली खिड़की, soft loan window of world bank भी इसे कहा जाता है, ठीक है जी।
तो इसको इस तरह से यहाँ पे क्या करना है यहाँ पे, और ये भी क्या करती है, आर्थिक विकास के लिए ऐसे देशों की रियायती सहायता देती है जिससे लोगों का जीवन स्तर ऊंचा हो, ठीक है ना, इसमें और क्या हो, चेंजेस आ सके। और यह संगठन ऐसे देशों जिनकी हम लोग क्या देख पा रहे हैं कि समय प्रति व्यक्ति आय जो है वर्ष से कम है, उसको उधार या ऋण देता है, यहाँ पर हेल्प करता है, ठीक है जी। तो यहाँ देखिए, अगर मैं आपसे अगर यहाँ पर बात करूँ यहाँ पे, तो जैसे आपने देखा उसी तरह से एक अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम है, ये भी विश्व बैंक से संबंधित एक इम्पॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है। ये 1956 में क्या की गई थी, प्रारंभ की गई थी, ओके। और 1961 में यह संयुक्त राष्ट्र का एक अभिकरण बना। वर्तमान मतलब अभी इसमें हम क्या देख रहे हैं यहाँ पर कि जो इसकी धाराएं हैं वह विश्व बैंक करार के ढांचे के अनुरूप है। इस निगम की सदस्यता के लिए विश्व बैंक का सदस्य होना अनिवार्य है। यही कारण है कि मैं आपको अगर इसके बारे में बता रही हूँ तो इसके कंटेक्स्ट में ये है। ये जो निगम है ये भी विकासशील देशों में निजी उद्योगों के लिए बिना सरकारी गारंटी के धन की व्यवस्था करता है और अतिरिक्त पूंजी विनियोग द्वारा उन्हें प्रोत्साहित करता है। तो अब देखिए यहाँ पर जो मैंने आपसे बताया यहाँ पे, तो इस प्रकार से अगर बात किया जाए तो हम लोग क्या देख पाते हैं यहाँ पर कि आपने क्या देखा, सॉरी हाँ जी, तो आपने अभी यहाँ पर क्या देखा, तो आपने यहाँ पर अभी वन सेकेंड जी, आपने अभी क्या देखा, तो अभी हमने बात की किसके बारे में, वर्ल्ड बैंक के बारे में, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के बारे में, और इनसे संबंधित जो महत्वपूर्ण जो कुछ संस्थाएं हैं जो इससे साथ अटैच है या इनसे एसोसिएट है और वो कहीं ना कहीं से इन्हीं के एक विंग के रूप में काम कर रहे होते हैं, तो इसके बारे में हमने बताया। तो ओवरऑल अगर आप देखेंगे कि आर्थिक रूप से मजबूत करना, लोन प्रोवाइड करना, देश में इकोनॉमिकली स्टेबिलिटी या यानी अगर बोला जाए आर्थिक रूप से स्टेबिलिटी लाने की कोशिश करना, इन सब के संदर्भ में आप समझ सकते हैं कि ये था महत्वपूर्ण कार्य किसका, विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। अंतर भी मैंने यहाँ पर आप लोगों को बता दिया है कि इन दोनों में मेजर अंतर क्या है। चलिए फिर बहुत बहुत धन्यवाद और आशा करती हूँ कि आपको ये सेशन समझ में आया होगा। Thank you so much to all of you. Next series अंतर्राष्ट्रीय ऑर्गेनाइजेशन का मैं फिर और लेकर के आने वाली हूँ। आप लोग जुड़े रहिए टेक्स्ट बुक चैनल के साथ। Thank you so much to all of you.